मेरी राजस्थान यात्रा एई पाट्टी हाइस्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट पर सेवेन क्लासर हाइचकल और हिंदी गीता पर सोधूर्ट पाठ मेरी राजस्थान यत्रा मने मूर राजस्थान भ्रहमन बराजस्थान लई मूर जात्रा भ्रहमन देखो बेटी आज के आखबार में एक स्कूली बक्ची ने अपनी मुंबाई यात्रा के अनुभवो को ब्यक्त करते हुए एक सुन्दर लेक लिखा है पिताजी ने आखबार का पन्ना दिखाते हुए निकिता से कहा देवताके बाने पित्री जने बातुरीका कोतर पिस्थाटु बा पेज तु देखो आई निजर स्वाली जनी निकिताक देखो आई कोई से शुआ आई जनी आजी बातुरीका कोतर एजनी इसकुलिया स्वाली है मुंबाईलोई जुआ जात्रा आरवा ब्रमनर अनुभवतु त्यो ब्यक्त करी हुंदोर एटा लिखोनी प्रकाकुरी से लिखी से बेटी तुम भी अपनी पिछली रजस्थान यात्रा के बारे में एक सोटा सा लेख तयार कर सकती हो आई जोनी माने स्वाली बेटी बुली कोले आई जोनी आरो स्वाली निजर जीएको कोई होई बेटी आई जोनी तुम्यू तुमार जुआ राजस्थान जात्रार विखोए एटा हुंदर लिखोनी तुमी तुयार कुरीबो परा प्रबंदबा गल्प तुमी तुयार जिग्याशा भरी नजरों से निकिताने पिताजी की ओर देखा। अनुहन दिच्छूर नजरे रे माने सकुरे दिश्टी रे तेओ द्यतकरफले साई कोले। अबश्या प्रकाशीत हो जाएगा बेटी। निश्वय प्रकाशीत हो बाये जोने। तुम लिखो तो सही। तुम्हारा लेख में सयंग आखबार के दफ्तर में देखर आऊंगा। तुम्हार लिखोनी टुक मोई सयंग निजेई। गोई आखबार और बातुरीर अभिशत दफ्तर मनों भिशत काजलत मोई दिया हीं। आखबार में अपना लेख प्रकाशीत होने के कल्पना से ही निकिता की आखे चमक उठी। बातुरीका कतत निजल लिखोनी प्रकापाबो एई भाब्टु चाई एई तार भाबर ही भाब्टु ए तार सोकु सलचले होई और वो अपने पिछली राजस्थान यात्रा की यादो में खो गई। आरोद ताई ज्वा राजस्थान जात्रा और भाब्रमनोर कथाडू मनत पेलाई ही भाबोते ताई बिलीन होई गोल। निकिता अपने राजस्थान यात्रा के अनुभवो का एक अलेक तयार करने लग निकिताय निजोर राजस्थान जात्रार अनुभव गूर एका धुनिया हुंदार प्रस्थूत करिदमोर करिले ताई लिखा अराम्ब करिले जै मो राजस्थान जात्रा। राजस्थान गुमने की चाहत मेरे मन में बचपन से ही थी। राजस्थान ब्रमनकरार इच्छा मूर मनत हरूर परायासिल। क्योंकि राजस्थान की संस्क्रीतिक परम्परा इच्छा सी कीले रेगिस्थान भुजन तथा बिविन्न उच्छब आधिके बारे में सुन्ती आई थी। क्योंनो राजस्थानोर जीतु परमपरा ओईतिहाखी किल्लाबूर बिल्डिंग बूर रेगिस्थान मने सोर जीतु मुरूभुमी भूजन मने खानापिना और बिविन्न उच्छ परबुनोर बिखोये त्यो अगरपराई हुनिहाई शिल। इसलिए राजस्थान गुमने की इच्छा और भी प्रबुल हो गई। आरो हेकर ने राजस्थान गुरार इच्छा तो आरो बेशी प्रबुल हो थिल। पिताजी ने जवब हमें बताया कि इस बार सर्दी की सुट्टियों में हम राजस्थान गुमने जा रहे हैं तो मेरा मन खुशी से जूम उठा अमें देवताय जेती हैं आमा कोई शील जे आमी एई बार सर्दी मने शलते ठांडा ठांडा बन्दोर दिन जेती आमी राजस्थान फुरिबले जाम तेती हैं मुर मन अनुद एकडम तमाम आनंदो लगे गुशील राजस्थान यत्रा के मेरे अनुभवों को आप सब के साथ बाढ़ते हुए मुझे बड़ी खुशी हो रही है राजस्थान जात्रार बिखोईटू मुझे अनुभव पूर अपना लोगार लोगात मुझे बाढ़ते हुए मुझे भाग करू ते पूरी मुर मन्टोत खोब अनंदो लगी से माँ पिताजी मेरा सोटा भाई अरनब और मैं माँ देवता मुर होरू भाईटी अरो अरनब अमी हमने अपने गौाटी से नए दिल्ली तक की यात्रा राजधानी एक्सप्रेस यात्रा राजधानी एक्सप्रेस से की अमी गौाटीर परा नतुन दिल्लोई जात्रा तो राजधानी एक्सप्रेस रे कुरीलू राजस्थान की हमारी पहली मंजील थी राज्य की राज़दानी जोयपूर राजस्थानीर पत्थम आमी गोई पाबोलोगा लोख्ष्था नासीले मंजील मने लोख्ष्था नासीले राजस्थानी जोयपूर नयदिल्ली से जोईपूर तकी यात्रा भी हमने रेलगारी से ही तोई की नतुन दिल्ली पराजोईपूर लोई के जात्रा आमी रेलगारी रेह कुरी सेलू लगभग पांच घंटे की इस यात्रा में औ RIGHT लगातार कोंटीन्यू एक्रा है पास घंटालों किया में जात्रा करात मैं राजस्थान के राजपूत युद्धाओं और यहां की बिरांगोनाओं की साहसिक कहानियों में खो गए थी मौई राजस्थानों राजपुत हकलार जुद्धा हकलार आरु बिरांगोना बीर बिरांगोना हकलार मने हाहको ही काहनी भीला कर मज़त मौई निजय कुमाई गोई शीलू कब जयपूर पहुंच गए मुझे तो पता भी नहीं चला केतिया गोए में जयपूर पाइगुलू मुझे गमोके ना पालू रात हो चुकी थी राती होई गोई शील जनवारी का महीना था जनवारी महा शील हमारे यहां की तुलना में ठांड कुछ अधिक ही लग रही थी आमार यार तुलना था ठांडा अलब बेसी लगी शील अगली सुब हाम सभी जयपूर गुमने निकले तार पीज दिना कुले राजस्थान मने जयपूर फुरिवलो उलालू यहां गुमते हुए मैंने देखा कि यह बड़ा ही सुनी जीतो शहर है तात मने घुरी-घुरी आमी देखी लिए जतात राखो दूंदर हुंदर हुनी जीतो अटा शहर बाजार सब सीदी सड़कों के दोनों और है बा बोनों का निर्मान भी बिल्कुल एक ही तरीके से किया गया है डंगो कर बहबन बिलाग एक धरन और होया से यहां कि प्रत्य बहबनों में गुलावी रंग का उपयूग किया गया है इसलिए इसे गुलावी शहर भी कहते है या थोका डागाणागर बिल्लिंग बिलाकत, घर बिलाकत के बल गुलाबी रंग भभार करा हुई से, आरो हेकर ने ये शहर खनक गुलाबी शहर भुली कुआ होए, आज का जयपूर शहर विश्चो के सुन्दरतम शहरों में से एक माना जाता है, आजी कली जयपूर शहर वि जनतर मंतर, अमेर्का कीला अधी प्रमुखे, आजमीर का होबू, मनि याद आमी बहुतु दर्खनिया स्थाल आमी जीविलाक देखिलू, तरवितरत हावा महल, सिथी पेलेस, जनतर मंतर आरो आजमीरोर ननंदरनर कीला बिल्दिंग आमी देखिलू, जयपूर का विश्च प्रसिद्ध हावा महल एक पांच मंजीलों इमारत, विश्चर वितरत प्रोखिद्ध हावा महल जीटों पास्तला बिल्दिंग, जिसमें सहेकडों जरोके बने हुए है, जो हजार हजार दौर खिर्की जरोके मनें खिर्की बिलाक्रा ठकवाई से, याने एक्षिल वेंटि कर अपनी कलाई में बांधी आधुनिक गड़ी में वही समय देखकर दांग रह जाते है, यत कुथार कोई से, जन्तर मंतरत मौय देखी लुजे बिदेखी पर्जार रखा कले, हुर्जर किरणा लगत, हुर्जर किरणा लगत हमयर गरणा करी निजर हातोर गाठित कलाई मे बांधी आधुनिक गड़ी, जिटो हातोर काठित रखा आधुनिक गड़ी, ए विलाक साय तेवलोग बर असुरित होई से, अपने गवरोब शाली इतिहास पर मुझे मन ही मन गर्भ हो रह था, अमार निजर ही गवरोब खाली इतिहास पुरोंजी नमी साय देखी, मन निज अनुपाम प्रक्रिति संदर्यों तथा संदर्यों से भर्पोर उधोयपूर देशी अबंग विदेशी पर्याटकों के आकर्शन का प्रमोख क्य notion है अनुपाम प्रक्रिति मने असुरित प्रक्रितिक संदर्जय भरितो का उदोयपूर जगार अखर देखी आरो बिदेखी पल्जाटो खकल और आपकर्खरन और प्रमुख केंद्रो होए अशे शायद यही कारण है कि उदोयपूर को पूर्व का वेनिस मने पूर्व वेनिस मने इस्तान वेनिस मने शहर और पूबंखो बुलिक्वा होए जिलो की नगरी मने हरोदर नगर मने जिल मने डंगर डंगर बील हरोदर को आई से राजस्थान को काश्मीर आधी नामों से भी जाना जाते राजस्थान काश्मीर बुलिक्वा जाना जाए इस सुन्दर शहर का नजदीक से देखने के बाद मुझे यह एहसास हुआ कि राजस्थान के भोगुलिक परिबेश के बारे में हम कितना गलत ससते हैं यह दुनिया सहरकर्णर एक्के बारे उसरोर परा आमी स्वार पिशत मुर एनको एहसास हुआ मने एटा भाब होल मुझे एनको एटा अनुशना होल एन भाब होल जे यह भोगुलिक परिबेश टूक आमी किमान बया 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 बुली मने भाभी शिलिव यहां गुम्ते हुए हमने नगर के सबसे उचे स्थान पर स्थित राजमहल को देखा यात आमी घुरी घुरी अटाइक कोई उखो स्थान जीतू ताथ अबस्थित तोका राजमहल आमी देखेलू जो काफी भईबो और विशाल है जीतो असुरीत दरन और डांगों रारो खुब देखी बोलो गिया यह पेशोला जील के तट पर बसा हुआ है एटों पेशोला पेशोला जील पेशोला हरादर उपर तेके बारे टोपत मने बनाइट हुआ से महल से पूरे शेहर और जील का द्रिशो कितना मुनुरम दिखाई दिता है महल खुनर परा गुट्टेई जील तूर द्रिशो खुब धुनिया मुनुरम दिखा जाए महल के अंदर बीर महारना प्रताप के जीबन से संबंदित अनेक चित्र अस्त्र सस्त्र आदी भी हमने देखे महल और भितरत महारना प्रताप और जीबन और लगत हंगोडी तो मने जोडी तो थो का बहुतो चित्र अस्त्र हस्त्र अमी हे बिला देखिलू मेरी राजस्तान यात्रा का एक अभिस्त मरणियों पल है अजमेर शरीफ की दर्गा में बिताया गया कुछ समय आमी राजस्तान यात्रा जात्रात आमी अभिस्त मरणियों केटा मन हमोय असिल केटा मन मुहुर्त पल मन मुहुर्त आसिल आज मी शरीफ और दर्गाहत आमी पारकरा कि सुमान हमोय महान सूफी संथ ख़ाजा महिन दिन सिस्टी की याद में बनी ये दर्गाह में देशी बिदेशी परियाटों को भी परियाटों को भी भीर देखने को मिली याद खजा महनुद्दिन सिस्टीर दर्गा होत देखी विदेखी परजाट कर भीरू अमी साब बोले पालू हम लगोंने भी दर्गा में जाकर मन की मुरादे पुरी की आमियू ताद गोई अमार मनोर जीतु कमोना आमी हेखिनी पुरा कुरीलू वहाँ चल रही कवाली को सुनकर दिल खुश हो गया ताद सोलीथो का कवाली विलाख हुनी कवाली मने धोर्मियों किसु मन गीत जीकिर कवाली हुनी अमार अंतर अनंदितो होई गोल मने अनंदर भुरी पुरीलू इसके बाद पास के पुशकर जिल में जाँ पहुँचे तारपीशो तमी उसरोरे पुशकर जिलो लोई गोलू हमें पता चला कि यहां उटो का विश्यप्रसिद्ध मेला लगता है अमार तेत्य तार जानिवों परेलू खबर पालू ज़ताथ उटो और विश्यप्रों हिद्ध मेला लगे बुजार वो है जिसमें 1000 की संख्या में उट खरीदे और बेचे जाते है जोतनी के हाजार हाजार उट याद बेशाकी ना होए लेकिन दुर्भाइग्योबश हमें वो मेला देखने को नहीं लेकिन तुर्भाइग्योबश होतो आमी है मेला सबो नुआरीलू इसके बाद हम राजस्थान के हील स्टेशन माउंट आबू पर पहुंचे तारबिशात आमी राजस्थान और हील स्टेशन माने पहार स्टेशन चीट हील स्टेशन बिली कोई माउंट आबू ताते आमी गोई उपोस्ती थोलू हमने पूरे एक दिन और एक रात यहां बिताई आमी तात पूरा एक दिन और एक राती तात कटालू वहां का प्रक्रितिक संदर्या देखकर हम अभिभूतो हो गए अमितात प्रक्रितिक संदर्यों देखी अभिभूतो हो गुलू प्रक्रितिक संदर्या और महान मौसम के लिए इसे राजस्थान का स्वर्ग भी कहा जाता है प्रक्तितिक हुंदरोता और धुनिया हुंदर करने परिभेहर करने ए जगाड़ोकरोक राजस्थान और सर्गबुली को आ होए यहां का एतिहासिक मंदीर और प्रक्तितिक खुबसुरती परियाटोको को अपने और आकरशित करती है या थोका उयतिहाहिक मंदीर आरो प्राक्तितिक खुबशुरोती मने खुंदर होता है पर्जाटो खकलो निजोर फले आकरखन करे परियाटन के संदर्भो में राजस्थान का एक और महत्तपुर्ण आकरशन है जैसल मेर परियाटन और हंदर्भो में राजस्थान और आरो एटा महत्तपुर्ण मने गुरुत्तपुर्ण आकरखन स्थल होल जैसल मेर अपनी यात्रा का आसली आनंद तो हमने यहीं उठाया आमी तो मने आमार ब्रह्मन और प्रुक्रित आसल आनंद फुर्तित आमी ताते पलू यहां हमने देखा कि शहर के सारे प्रासिन भवन पीले भूरे रंग के पत्तरों से बने है तातामी गोई देखिलू जैद दांगर डांगर शहर और मने बिल्डिंग बिला को रंग मने पीला हलो दिया अरो भुरी मने बगा आक्सेली रंगर हिलेरे पत्तर और बनाईबनुआ होई से इसलिए यो शहर राजस्थान का शोर्न शोहर भी कहलाता है पिले बुरे रंग ही टू हुनाली रंगेई यो शहर राजस्थान का शोर्न शोहर कहलाता है ये शोहर खनक राजस्थान शोर्न शोहर हुनाली शोहर भूली क्वा होए योग सेत्र विशाल थर मरुष्थल का एक बड़ा भाग है और एई खेत्रों तो थर मुर्भुमीर एटा दिखाल अंखो जिसके कारण यहां केवल रेथ ही रेथ दिखाई जेता है जीटुकार ने यहां केवल बाली यही बाली दखा जाए पूरे इलाके में विविन्न आकार प्रकार के बालू के उँचे उँचे टीलो का विशाल सागर सा दिखाई जेता है यहां थोका विविन्न आकार प्रकार और डंगो डंगो उखो उच्छो उच्छो बालीर टीला बिला यही टीला मने हुरु हुरु पहारो निशिना टीला को मने दांग और हागर और निशिना देखा जाए रेत के तीलों को यह अथा सागर राजस्थान का असल एहसास कराता है यही बालीर तीला बिला के सागर और हागर लोगत मिलाए मैंने राजस्थान और अनुभब देखुआ है रो सुरियास्तों के समय यहां काफी खुब सु देखा जाए इस बिशाल रेगिस्तान में सभी परियाटक उट की सवारी का आनन्द अवश्य उठाते है यही बिखाल रेगिस्तानों मने मुरुभुमीत रेगिस्तान मने मुरुभुमीत हकुलू परज्जतों के की करे उटोर सवारी करे उटोर उठी गुरा फिरा करे हमने भी हमने भी उट की सवारी का आनंद उठाया आमियों उटर पिठीत उठी आनंद बनफुर्ती कोरीलू शुरू शुरू में तो इतने उचे उट की पीट पर चरते हुए मुझे बहुत डर लग रहा था प्रथम प्रथम मुए यह उखो उटर पिठीत उठीत उठीते मुझे बड़ा मजा आ रहा था प्रथम प्रथम मुझे खुब भई लग रहा था मुझे लग रहा था मानों मैं युद्ध में जा रहा जा रही कोई राजपूत बिरांगना हुँ उटर पिठीत चबार होई गोई था कोटे मुए उसक्षन को याद करके मैं अब भी रुमान्चित हो जाती हूँ और हेई खन टूक हेई पल टूक मने हमोई खिनिक मोई मनत्पलाई होरों केरी मोई त्याव रुमान्चित होई जाओं यात्रा में हमें राजस्थान के प्रसिद्ध नित्य घुमूर जो उच्छबो के अबसर पर महिलाओ दुआ राखिया जाता है राजस्थान ब्रह्मनत अमिजितिया राजस्थान प्रसिद्ध नित्य घुमर नित्य अमिजितिया दिखिल वारों पूरी रजस्तान यात्रा के दोरान हाम कोई स्थानिय लोगों से मिले। पूरी रज्य में संपर्ख भाषा के दोरान हाम कोई स्थानिय लोगों से मिले। पूरी रज्य में संपर्ख भाषा के दोरान हाम कोई स्थानिय लोगों से मिले। करते करने देते। हिंदी भुजिपुआरों हिंदी कोभुपरा मानुहकल देखोन विजरों कुनु जगाती तेवलोग असिनाकी नहों अजनभी मनेहल असिनाकी। यात्रा के दोरान हमने शाकाहारी स्वादीष्ट भुजन के स्वाद का भुरपुर आनंद उठाया। अमार जात्रा हे खुवार । मै ब्रोमन हे खुवार ₹clock आमी की कोरिलो ₹ komt 20 जात्रा सलीथोख हूमोहतिते अमी एटो ननवेजेतर्यान शाकाहारी गणला हुस्टै निरामीह भुजी आमी निरामीह्टोर कीसो शाकաहारी हाक पासुली कोआ वहां के लोगों से मिलकर मुझे लगा कि वे काफी मिलांचार और अथिती परायोन होते है अमी तेवलोकर लोगत मिली एने को अनुभव होल जे तेवलोक को खुब मिलापीती भालपाय और अथिती परायोन रिगिस्तानी इलाके में बरसात बहुत कम होती है रिगिस्तानी इलाके में मुर्वुमी अलेकात बारिख्या कुब कम होए बुर्खुन कुब कम होए या पानी भी सहज ही उपलब्दी नहीं होता या पानियों होजोते उपलब्दों नहों होए गर्मी के मौसम में तापमान भी काफी ओधिक होता है हो जाता है ग्रिश्मोर हमयोत या गरोमोर तापमान खुब बेशी होई लेकिन राज्यों के दूसरे हिस्से में मोसम समयना रहता है किन्तो राज्यों बेलेग अंसलोत भागत या तापमान अलब कोम थाके यो एक अती मोनुरम और बीवीदताओ से भ बीश्मोर हमोरी सुत्तियां समाप्थ हो रहती हमस्तो हमें तathy समए यो हमें तव समय पर लोटना जरूरी थे आम्य निस्चितों निध्धर समय आत हम भूरी और हमार जरूरी हो या सिल मुझे अभी भी लगता है कि राजस्थान में और बहुत कुछ है जो हम देख नहीं सके मोग इनकुलाटा अनुमान हो यासी लागी शिल जे राजस्थान नारू बहुत की बागी भी आसे आमीजी तो अब लोग भी मोका मिले तो राजस्थान जरूर जाईए अपना लोकोरो जो दिये के तियाबो हमोय पाए राजस्थान ने चोई जाबो परियाटन स्थाल के रूप में यह एक बहुत ही आकरशक और देखने लायक जगा है परज़ाटन और रूपत अरो इटो आकरखन और फ लिखाफे में भरा लिखाटो खेक कुरी निकिताई लिखोनी काग मने लिखाक अगस्की नी अगस्तुगरा लिखाफात भराले फिर लिखाफे पर स्थानियों हिंदी अकबार के संपादक महोदय का नाम पता लिखकर अपने पिताजी को सोब दिया आरो तार बिस तर हमपादक महोदय और नाम ठिकोना लिखी निजर प्योताबर हाथात समझाई दिले गलपटु एखिनले के मय तुमा लोको परहाई दिलो हम मय बहुत होई गल तुमा लोके भालके अबार पुरहिबा आरो मय जैने के बुजाई गोशी दोदी बुजीपवा दुनियके आरामोत गलपटु एखिवा परिवा मय पिसोर क्लासोत तुमा लोको प्रशनोत तोर दिम आजिले ब्रांत थाको धन्यवाद